बॉल्यूट के गलियारों की बात करें तो यहां आए दिन कुछ ना कुछ चलता रहता है और अक्टर्स और अक्टर्स नहीं नहीं फिल्मों में एक दूसरे को रिप्लेस करते रहते हैं और कभी-कभी तो यह अक्टर्स खुद ही कुछ फिल्मों में काम करने से मना भी कर देत अब इसी रहा पर चल दी है अक्टर्स आलिया भट आलिया भट का नाम आज की डेक में देश के सबसे अच्छे अक्टर्स में गिना जाता है आलिया अपनी हर फिल्म के साथ लोगों के दिलों पर एक अलग छाप छोड़ देती है और शायद यही वज़े रही कि आमिर खान ने अपनी आने वाली फिल्म ठग्ज ओफ हंदुस्तान के लिए अपरोच किया था आलिया को लेकिन आलिया ने फिल्म में काम करने से मना कर दिया सूत्रों की माने तो आलिया खुद आमिर के साथ काम करना चाहती है लेकिन इस फिल्म में उनके लिए ज़ादा कुछ करने को था ही नहीं और उनके हिसाब से जो केरेक्टर उनके लिए लिखा गया था वो पूरी तरह से कंप्रीट भी नहीं था जिस वज़े से आलिया ने फिल्म में काम करने से मना कर दिया आपको बता दे कि ये फिल्म यश्राज प्रोडक्शन के बैनर तले बन रही है और इस फिल्म में सदी के महाना एक अमिताब बच्चन और रीड रोल में अमिर खान नजर आएंगे अब ये तो आने वाला वक्त ही बताएगा कि आलिया का ये फैसला उनके लिए कितना सही साबित होता है तब तक आप सब्सक्राइब करें हमारा चैनल टॉप न्यूज जैस्ट पर यूज टीवी और बॉलिवुट की दुनिया से जुड़ी सभी ख़बरों के लिए टॉप न्यूज से रोहत के रिपोर्ट